इरान समर्तित हूती विद्रुई नॉम्बर 2023 से विश्व के सबसे व्यस्त समुद्री मार्गों में शामिल लाल सागर से गुजरने वाले जहाजों पर हमले कर रहे हैं गाजा पर इसराइली हमले के विरोध में हूती जहाजों पर हमले कर रहे हैं अमेरिका और ब्रिटेन ने गडबंधन बना कर इन हमलों को रोकने की कोशिश लेकिन अभी तक उनकी कोशिश सफल नहीं हो पाई है वही एक बार फिर लाल सागर में हूती विद्रोहियों ने तांडव मचाया है यमन के हूती विद्रोहि संगठन ने शनिवार को कहा है कि उनकी मिसाइलों ने लाल सागर में एंडरोमेटा स्टार्ट टेल टैंकर को निशाना बना है उन्होंने कहा है कैसा उन्होंने इसलिए किया है क्योंकि वो गाजायो दुमें इसराइल से लड़ रहे फिलिस्तीनियों के समर्थन में छेत्र में कमर्शियल जहाजों पर हमला जारी रखे हुए है आपको बता दे कि हूती विद्रोहियों का यमन के बड़े हिस्से पर कमजा है और वहीं से वे अपनी गती विधी चलाते हैं UKMTO के अनुसार पहले मिसाइल हमले के कारण जहाज के पास एक रिस्पोर्ट हुआ और जहाज पर सवार लोगों ने इसे महसूस किया इसके बाद जहाज पर दूसरे हमले बें दो मिसाइलों से हमला किया गया जिसके परिणाम शरूब जहाज को नुकसान पहुँचा सफीन नफ्ती बरितानी अन्दूमीद स्टार जुका एक बाह्तों शॉका प्रिटिस समुद्री सुरक्षा फर्म एम्रे ने कहा है जहाज के मालिक ने जहाज के छहतिर गस्त होने की सूचना दी है हूती के प्रवक्ता सारी ने कहा है कि पनामा के जहंडे वाले जहाज ब्रिटिस स्वामित तो वाला था लेकिन LSEG डेटा और एम्रे के अनुसार शिपिंग डेटा से पता चलता है किसे हाल में ही बेचा गया था बता दे कि इरान गडबंदन हूती उगुरवादियों ने पिछले साल नौंबर के बाद से लाल सागर, बाब अलमंदम और अधन की खाड़ी में कई जहाजों को ड्रोन और मिसाइल से टार्गेट किया है भूती विद्रोयों ने चेतावनी भी दी थी कि अमेरिका और बिटन का ये सोचना गलत है कि उनके हमलों से डर कर यमन, फिलिस्तीन और गाजा का समर्थन करना छोड़ देगा भूती विद्रोयों का कहना है कि वो लाल सागर में हमास के समर्थन में हमले कर रहे हैं और वो उन जहाजों को निशाना बना रहे हैं जो इसराइल के हैं या फिर कबजे वाले फिलिस्तीन की तरफ जा रहे हैं बीते काफी दिनों से कई देशों के जहाजों को भी निशाना बनाया जा रहा है इसके चलते कई शिपिंग कंपनी अपने जहाजों को दक्षणी अफरीका के लंबे रूट से भेज रही है इससे माल के ढुलाय के लागत बढ़ गई है और वेश्विक इस्तर पर महँगाई भी बढ़ी है अंतराश्टी शिपिंग रूट से गुजरने वाले जहाजों को निशाना बनाने के लिए भी अमेरिका और बिटेन की सेनाओं ने बीते दिनों यमन में हूती विद्रोहियों के ठिकानों पर हवाई हमले भी किये थे हलंके इसके बावजूद हूती विद्रोहियों के हमले नहीं रुक रहे हैं भारत ने भी अपने अरब सागर और अधन की खाड़ी में अपनी नौसेना को तैनात किया हुआ है और युद्धक जहाजों में निग्रानी भी बढ़ाई है। ऐसी अशंगा जताई जा रहें हमाज का एक्यूद दिप्राई सकता है और मध्यपूर को अहिस्तिर कर सकता है। एंड्रमेटा इस्तार पर हमला हूती सम्मूँ के अभियान में एक छोटे से विराम के बाद हुआ है जो इसराईल संयुक्त रास्ट अमेरिका और बिटेन से जुड़े जहाजों को टार्गेट बनाता है। खास बात ये है कि हूती बिद्रोही अमेरिका जैसे ताकतवर मुल्क के आखों में भी आसानी से दूल जोखने में काम्याब हो जा रहे हैं।